स्वागत है आपका मैं साहिद आलम सिविल इंजिनियर आज हम बात करेंगे दुनिया के साथ अजुबों के बारे में सेबन वंडर्स के बारे में तो आए जानते हैं उनके बारे में सबसे फर्स नंबर पे दग्रेट वाल अफ चाइना इसे बनाने में लगबग 20-30 लाक सब्सक्राइव जो जौडन में बनाए गया था है इंए यह 312 वी इसी में बनाएगया था एक इतिहासिक नगरी जैसे होर पहाड पे बनाए गया ए नमबर पर आता है कोलेसियम जो रोम इटली में जित जिसे असिए 70 एडी में बनाए गया था इसके निर्मान SPN ने किया था और इसको पूरा किया था समराड टाइटस ने ये केश्टेडिय में जिसकी छमता 50,000 दर्सकों की थी जो उस समय आसादारन बात थी जो 24,000 स्कौाइर मीटर में फैला हुआ है फोर्थ नमबर पर आता है चिचेड इटजा जो मेक्सिको में है इसे 600 AD में बनाए गया था ये माया सब्याता द्वारा बनाए गया एक बड़ा शहर था फाइब नमबर पर आता है माचू पीचू जो पेरू में है इसे 1438 AD में बनाए गया था जिसकी उच्चाई समुद्र से 2430 मीटर है इसे इंका सब्याता के द्वारा बनाए गया था सिक्स नमबर पर आता है क्रिष्ट दा रिडीमर बारजील में है जिसे 1926 AD में बनाए गया था इसा मसी की एक परतीमा है जिसे दुनिया का दुसरा सबसे बड़ा आर्ट डेको स्टेचू बना जाता है यह स्टेचू 130 फीट लंबी और 98 फीट चोड़ी है ताज महल ताज महल हमारा अपना इंडिया में है जिसे 1932 AD में बनाए गया था जिसे साज आगे द्वारा बनाए गया था जो 42 एकड़ पर फैला हुआ है इसे 2007 में सेबन वंडर के लिस्ट में सामिल किया गया था तो ऐसे ही रोचक वीडियो के बारे में जानने के लिए जुड़ी हमारे साथ सस्क्राइब किजी हमें मिलते हम आपसे अगले वीडियो में